ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय श्री कृष्ण। आज मैं आप लोगों के लिए श्री कृष्ण जन्माष्टमी का वीडियो लेकर आई हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी किस तारीख को है और इसमें क्या-क्या संयोग बन रहा है और यह कौन से दिन मनाई जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं श्री कृष्ण जन्माष्टमी की कथा और पूजा विधि शुभ मुहूर्त के बारे में। हिंदू हिंदू धर्म में श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर्व विशेष महत्व है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व 6 सितंबर 2023 दिन बुधवार को है। इस वर्ष जन्माष्टमी पर कई वर्षों बाद ऐसा संयोग है जो बहुत ही दुर्लभ है। श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद अष्टमी तिथि दिन बुधवार रोहिणी नक्षत्र वृष राशि के मध्य राशि में हुआ है हुआ था। इस बार श्री कृष्ण जन्माष्टमी त्योहार 6 सितंबर 2023 दिन बुधवार को मनाया जाएगा। इस बार अष्टमी तिथि 6 सितंबर दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट में प्रारंभ है और अष्टमी तिथि सात बजकर सात सितंबर चार बजकर चौदह मिनट में समाप्त होगी तथा रोहिणी नक्षत्र का प्रारंभ 6 सितंबर सुबह नौ बजकर बीस मिनट में तथा रोहिणी नक्षत्र की समाप्ति 7 सितंबर दस बजकर पच्चीस मिनट में होगी। इस बार जन्माष्टमी पूजा का समय रात्रि ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से बारह बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा तथा व्रत का पारण का समय 7 सितंबर सुबह छः बजकर नौ मिनट में है। इसके बाद जिन्होंने भी व्रत किया है वह अपना व्रत खोल सकते हैं और भोजन ग्रहण कर सकते हैं। अब मैं आपको जन्माष्टमी में कौन से नियमों का हमें पालन करना चाहिए और क्या पूजा विधि है के बारे में बताऊंगी। जन्माष्टमी व्रत एक दिन पहले, जन्माष्टमी व्रत के एक दिन पहले सप्तमी के दिन आप हल्का भोजन करें और सात्विक भोजन करें। ग्रहण करने के लिए सात्विक का मतलब है प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा आदि का सेवन नहीं करना है। अष्टमी तिथि के दिन प्रातःकाल नहा धोकर सभी देवताओं को प्रणाम कर और अपने पूर्वजों को प्रणाम कर पूजा गृह में पूर्व दिशा में मुख करके बैठ जाए और हाथों में थोड़ा सा जल और पुष्प लेकर के व्रत का संकल्प लेकर के रहना चाहिए। संकल्प में कहे कि हे प्रभु मैं और इसके हे प्रभु मैं और इसके बाद मैं अपना नाम और गोत्र बोल करके बोले कि मैं आपका भक्त श्रद्धा भाव से आपका पूजन और व्रत करने का संकल्प लेती हूँ या लेता हूँ। मेरा यह व्रत बिना किसी विघ्न से पूरा हो जाए। और ऐसा बोलकर हाथ में लिया हुआ जल और पुष्प भगवान के पास छोड़ दे। इस प्रकार व्रत का संकल्प लेकर के भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करते हुए एक दीप अपने पुष्प गृह पूजा गृह में प्रज्वलित करें, धूप दिखा दे और पूरे दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहे। जो माताएं या बहनें इतना बड़ा लंबा चौड़ा ना बोल पाए वे कृष्ण हरे हरे करके बोलते रहे। जन्माष्टमी पूजा करने के लिए काले तिल जल में डालकर उस जल को छिड़के। उसके बाद देव देवकी जी के लिए प्रसूति गृह बनाए। एक सुंदर सा वस्त्र बिछा कर के एक कलश स्थापित करें। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण और माता देवकी जी की सुंदर मूर्ति या चित्र स्थापित करें। जहां आपने प्रसूति गृह बनाया है वहां पर एक खीरा रख दे और यह खीरा रात्रि बारह बज के बजे काट करके श्री कृष्ण लल्ला का जन्म होने के बाद नाल को जिस तरह अलग किया जाता है उसी प्रकार इस खीरे को काटकर श्री कृष्ण लल्ला को जन्म उत्सव में मनाया जाता है। रात्रि ग्यारह बजकर छप्पन मिनट पर जब जन्म का शुभ मुहूर्त उस समय अपने मंदिर का कपाट खोले और हर्षोल्लास के साथ श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाना आरंभ करें। एक चम्मच और थाली बजाते हुए श्री कृष्ण के आगमन का शुभ संकेत करें। फिर श्री कृष्ण जी को पंचामृत, दूध, दही, घी, शक्कर, गंगाजल आदि से बना हुआ पंचामृत से स्नान कराए। फिर पानी से स्नान कराए, नए वस्त्र पहनाए और आभूषण भी कान्हा जी को पहनाए और श्रृंगार करें, दीप प्रज्वलित करें, धूप दिखाए, फूल चढ़ाए और उसके बाद पंजरी का भोग लगाए। कान्हा जी को पंजरी का भोग बहुत पसंद है, इसलिए पंजरी का भोग लगाए। माखन बहुत अधिक ज़्यादा पसंद है, इसलिए माखन का भोग लगाए। पूजा में तुलसी दल भी आवश्यक है क्योंकि कान्हा जी को तुलसी अधिक प्रिय है। कान्हा जी को झूला झुलाना चाहिए। इस इस दिन हम लोग आठे कन्हैया भी मना बोलते हैं। आठे कन्हैया का मतलब है कुमकुम से या सिंदूर से आठ भगवान, आठे कृष्ण भगवान का आठ चित्र बनाकर उसका पूजन भी किया जाता।